शुरू हो गया काउंटडाउन, अब समय ज़्यादा दूर नहीं रहा। 6 अप्रैल आपका बेसब्री से इंतजार कर रही है और विशेष राशियों के लिए विशेष फल आज की इस वीडियो में सुनने को मिलेगा, इसलिए ज़्यादा हुलना डिलना मत, बिल्कुल आंख और कान आपके इस वीडियो पर रहने चाहिए। पूरे ध्यान के साथ, एकाग्रता के साथ, कंसंट्रेशन के साथ, समर्पण के भाव के साथ में, और थोड़ा समय निकाल करके इस वीडियो को देख लेना, क्योंकि इस वीडियो में वो आज आपको बातें बताने वाला हूं। शुक्र ग्रह वृषभ राशि में आएंगे और एक मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग बनाएंगे, और ये राजयोग अब तक के बनने वाले सभी राजयोगों से बहुत डिफरेंट होगा, क्योंकि इसी महीने में सूर्यदेव जो उच्च के हो रहे हैं, इस महीने में शनि महाराज कुंभ राशि में पूरी अपनी ताकत के साथ में फल देंगे, और शनि के परम मित्र शुक्र वो स्वराशि के 6 अप्रैल को वृषभ में आएंगे। तो कहना ही क्या, वाह वाह के तो योग आपके बन ही रहे हैं। अब किस राशि को क्या लाभ प्राप्त होगा, इस उत्सुकता को अब मैं यहीं पर रोकता हूं और आपको फल बताना शुरू करता हूं। तो सबसे पहले आपको प्रणाम करता हूं, स्वीकार करिए। हमारे YouTube चैनल पर, हमारे Facebook पेज से जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। दोस्तों, इसी प्रकार से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए, बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि तुरंत और जल्दी आप तक सारी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। यह शुक्र का परिवर्तन सुबह 11 बजे से हो जाएगा और फिर दिनांक 2 मई तक शुक्रदेव वृषभ राशि में रहते हुए आपका उद्धार व कल्याण करेंगे। फल की चिंता हो रही होगी कि गुरुदेव अब बता दो फटाफट से क्या होने वाला है, किस राशि को क्या प्राप्त होने वाला है। तो चलो करते हैं शुरुआत। तो सबसे पहले नंबर पर मैं उस राशि के बारे में ही चर्चा करना चाहूंगा जो शुक्र से ही ताल्लुकात रखती है। जी हां, राशि का नाम रहेगा वृषभ। दोस्तों, वृषभ राशि वालों, आपके इस यहां 2 नंबर में शुक्र आ जाएंगे और इस घर में आते ही जो मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग आपके लिए बनेगा, ये राजयोग आपको परिवार का सुख देगा, मित्र बंधुओं का सुख देगा। ये राजयोग आपके यश को और कीर्ति को कई गुना अधिक रफ्तार से बढ़ाने में अपनी भूमिका अदा करेगा और ये राजयोग आपके चेहरे की रूप व खूबसूरती को भी बढ़ाएगा। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं कि वृषभ राशि चेहरे का प्रतिनिधित्व करती है और वृषभ राशि के स्वामी शुक्र वो खुद सौंदर्य प्रसारण के कारक हैं, वो खुद फिल्म लाइन ग्लैमर के कारक हैं और ये सौंदर्य प्रसारण देने वाला ग्रह जब आपके शरीर पर आकर के बैठेगा तो शरीर से स्वयं इस प्रकार से आपकी ऑरा डेवलप होगी कि लोग स्वतः आपकी ओर आकर्षित होने शुरू हो जाएंगे और इस मालव्य महापुरुष राजयोग के द्वारा आपके कार्य सिद्ध होंगे।
इस मालव्य महापुरुष राजयोग के द्वारा कुछ नए लोग आपके सर्कल में जुड़ेंगे और साथ में ये जो 11 नंबर में यहाँ जो शनिदेव गोचर कर रहे हैं और शनिदेव भी एक शश महापुरुष राजयोग बना करके गोचर कर रहे हैं, तो दो दो राजयोगों का जो बेनिफिट है वो आपको शुभ रूप में मिलता हुआ नजर आ रहा है। अब नहीं तो फिर कभी नहीं, अब नहीं तो फिर कभी नहीं। ये शब्द इसलिए इस्तेमाल करें हैं दो दो बार क्योंकि आपको शुक्र वर्ष में एक ही बार वृषभ राशि में आते हैं और एक ही बार तुला में आते हैं, अभी वो समय है। तो ऐसी स्थिति में आपका उद्धार तय है। बस थोड़ा यहाँ जहाँ एक नंबर लिखा है ना, यहाँ सूर्य आ जाएंगे तो खर्चे जरूर बढ़ा देंगे, इसलिए खर्चों पर नियंत्रण रखना है। योजनाबद्ध तरीके से चलने की सलाह अपनी वीडियो के माध्यम से आपको देना चाहूंगा। अब अपनी वाणी को रोकते हुए अगले पड़ाव पर आना चाहता हूं और बात करना चाहता हूं आपसे सिंह राशि के विषय में। जितने भी दर्शक अभी सिंह राशि के हमसे जुड़ चुके हैं, उत्सुक हैं ये जानने के लिए कि क्या होगा, तो देखिए विडंबना ग्रहों की कि आपकी राशि के शत्रु शनि भी हैं और शुक्र भी हैं, और ये दोनों ही ग्रह आपके लिए राजयोग बना रहे हैं। जी हाँ, यहां 11 नंबर में तो शनि का शश महापुरुष राजयोग और इधर 2 नंबर में बन जाएगा 6 अप्रैल सुबह 11 बजे से शुक्र का मालव्य राजयोग। अब ये शुक्र कहेगा भैया देखो मैं तो कर्म दे सकता हूं, आजीविका को बढ़ा सकता हूं, मैं यश कीर्ति कार्य सिद्धि दे सकता हूं, मैं आजीविका के साधनों में वृद्धि कर सकता हूं, यही मेरे पास है, यही मैं दे सकता हूं, तो क्या आप ये लेना चाहेंगे? तो याचक बन जाइए, फैला दीजिए अपनी झोली कि हे शुक्रदेव कोई बात नहीं, आप हमें क्षमा करें, आप हमारी राशि के स्वामी से शत्रुता रखते हैं, पर आप हमें फल अच्छा दे दीजिए इस राजयोग का। तो यहां पर शनि का शश, शुक्र का मालव्य आपके बारे न्यारे कर देगा। ऐसा आपकी Kundli में ग्रहों की गति बनती हुई नजर आ रही है। अब मैं अपनी वाणी को अगले पड़ाव पर लेकर के जाना चाहता हूं और अगली राशि के तो मित्रता वाला व्यवहार रखते हैं हमारे शुक्र शुक्राचार्य। आपको डिस्प्ले में राशि का नाम दिखाना बहुत जरूरी हो जाता है ताकि आप समझ सकें, क्योंकि जब राशियों का नाम दोस्तों डिस्प्ले में आता है ना तो फल समझने में और ज़्यादा सहूलियत हो जाती है। तो जितने भी जातक मुझे वृश्चिक राशि के भी सुन रहे हैं, आपकी जो ग्रहों की गति रहेगी उसके अनुसार जहां आप देख रहे हैं 11 नंबर लिखा, यहां तो एक शश महापुरुष राजयोग, और जहां 2 नंबर लिखा है यहां बनेगा मालव्य महापुरुष राजयोग। और ऐसी स्थिति में आपके लिए धन धान्य की वृद्धि होगी। आपको लघु यात्राओं से आपको दैनिक जीवन में कुछ नए घटनाक्रम बनेंगे, आपको कुछ नए ऑफर मिलेंगे, कुछ नए व्यापारिक समझौते होने आपके प्रारंभ होंगे। इसके अलावा आपको विशेष रूप से रोग चोट से भी मुक्ति मिलेगी। भाई बहनों से बड़ा प्रेम व स्नेह आपको प्राप्त होगा और आपकी ख्याति बढ़ेगी, क्योंकि वृषभ राशि में यहां रह करके शुक्रदेव जो दृष्टि सप्तम डाल रहे हैं वो आठ नंबर राशि पे डाल रहे हैं, वृश्चिक राशि पे डाल रहे हैं, आपके मान सम्मान यशो उपलब्धि के घर पे डाल रहे हैं। इसलिए इस घर को भी उठाने का दायित्व पूर्ण रूप से शुक्र के पास रहेगा। और देखिए शनि की भी दसवीं दृष्टि वृश्चिक में पड़ रही है, यानी कि दो राजयोग और इन दोनों राजयोग बनाने वाले ग्रहों की दृष्टि भी आप ही की राशि पर है, वृश्चिक पर है। तो बहुत सुंदर ये योग बन जाता है। इसमें मैं आपको एक कहना चाहता हूं कि अच्छा गेन उठा सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट नंबर पर मैं आपसे बात करना चाहूंगा कुंभ राशि के विषय में। जितने भी जातक मुझे अभी कुंभ के सुन रहे हैं, आपके लिए एक तो विशेष योग बन गया, कौन सा? मालव्य राजयोग, क्योंकि ये चतुर्थ भाव में यहां पर दो नंबर में शुक्र आ जाएंगे, सुख में आ जाएंगे। तो बोलेंगे भैया सुख ले लो, अब कैसा सुख ले लो? मेरे से सुख ले लो वाहन का, मेरे से सुख ले लो बियर बार का, रेस्टोरेंट का, मेरे से ले लो रियल एस्टेट प्रॉपर्टी लाइजनिंग के काम का, मेरे से ले लो आप भाग्य का सुख। तो भाग्य को गति दे देंगे और साथ में केंद्र त्रिकोण राजयोग बनाएंगे। और शनिदेव की विशेष कृपा आपकी कुंभ राशि पर है ही, शश राजयोग के रूप में है। तो इन दोनों राजयोगों का बेनिफिट आपको कर्म भाव के ऊपर भी देखने को मिलेगा, क्योंकि कर्म भाव पर वृश्चिक राशि पर यह दृष्टि पड़ रही है। इसलिए दोस्तों दो मई तक का समय है, इसको भुना दीजिए जितना भुना सकते हैं। माता के स्वास्थ्य में इंप्रूवमेंट होगी, माता के साथ जो विशेष रूप से तनाव आपका चल रहा है उससे आपको काफ़ी बड़ा रिलीफ एक मिलता हुआ नजर आ रहा है। यहीं आज आप अपनी वाणी को विराम देते हुए आपसे आज्ञा लेना चाहूँगा। अगर आप मुझसे मुंबई में ग्यारह से लेकर पंद्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस में मिलना चाहते हैं तो मिल सकते हैं, आपका स्वागत है। अच्छी क्वालिटी के रत्न व रुद्राक्ष लेने के लिए भी इजाज़त दीजिए। नमस्कार।